नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey और एक बार फिर से आपके समक्ष उपस्थित हूं श्रृंखला की अगली कड़ी लेकर के। ये भाग सोलहवां है और इस भाग सोलहवें में आधुनिक भारत के इतिहास में आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण कह सकते हैं कि चर्चा करने वाले हैं। आंग्ल मराठा युद्ध के ऊपर अब आज हमारी चर्चा होगी। तो आप सब लोगों को मालूम है कि लगातार एक एक करके सारे टॉपिक्स कवर हो रहे हैं। हम यूनिट टू के अंतर्गत हैं और आज जो यूनिट टू है हमारा, उस यूनिट टू में हमने ये सारी चीज़ें जो है ये कवर कर ली हैं। ये जो दोनों पॉइंट्स हैं ये हमने कवर किए हुए हैं। कौन कौन से दोनों पॉइंट्स? एक तो हमारा भारत में यूरोपियों का आगमन और दूसरा जो है हमारा ब्रिटिश विजय के समय भारत की स्थिति। और ब्रिटिश विजय के समय भारत की स्थितियों को लेकर के ही हमने बहुत सारे जो क्षेत्रीय शक्तियों का उदय था उसके बारे में पढ़ा और इन क्षेत्रीय शक्तियों के उदय में हमने लास्ट में मराठों के बारे में पढ़ा था, मराठा। और यहाँ पढ़ते पढ़ते मैंने आपको जो छत्रपति वंशावलियां हैं, छत्रपति वंशावलियां जो हैं और साथ ही साथ जो पेशवा वंशावलियां हैं, इसमें बाजीराव द्वितीय तक हम आपको सारी चीज़ें बता चुके हैं। और हमने आपको सूरत की पिछली वाली अगर हम आ, सेशन की बात करें तो यहाँ पर हमने आपको सूरत की संधि के बारे में बताया था, सूरत की संधि। अब वास्तविक रूप में देखा जाए तो अब हम ब्रिटिश शक्ति के विस्तार की ओर बढ़ेंगे, जिसमें मुख्य रूप से हमें यह देखना होगा कि कैसे अंग्रेजों ने मराठों के ऊपर अपना कब्जा किया, उस क्षेत्र को कैसे काबू किया और वहां पर नियंत्रण कैसे स्थापित किया है और किन ब्रिटिशर्स के अंतर अंतर्गत, किन ब्रिटिश गवर्नर्स के अंतर्गत इनका क्षेत्रीय प्रसार बढ़ा है। साथ ही साथ फिर राजपूताना प्रसार को हम देखेंगे और उसके बाद अगर हम देखें तो हम लोगों को बंगाल में जो विस्तार हुए हैं उनके बारे में हम हम लोगों को पढ़ना है। तो मुख्य तौर से हम ब्रिटिश शक्ति के विस्तार में अब पहुंच चुके हैं। ये चैप्टर नंबर फाइव है, ठीक है। चैप्टर नंबर फाइव की कुछ चीजें हम पहले ही पढ़ चुके हैं चैप्टर फोर के अंतर्गत, जैसे आंग्ल मैसूर युद्ध की अगर हम बात करें, हैदराबाद की अगर हम बात करें, तो वो सब चीजें हम यहाँ पर पढ़ चुके हैं। जो चैप्टर फाइव की थी उसको हम यहाँ दोबारा नहीं पढ़ेंगे। तो हम इसमें जो मराठा युद्ध हैं, मराठा युद्ध, मराठा युद्ध किसके, मराठा और अंग्रेजों के जो युद्ध हैं, जिसे आप आंग्ल मराठा युद्ध के नाम से भी जानते हैं, anglo maratha wars के रूप में जानते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। आपको जो है हालांकि ये सब करते कराते हम लोग अठारह सौ अठारह तक पहुंच जाएंगे, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा रिवर्स बैक जाएंगे और फिर वापस हम लोग बंगाल पर किस तरीके से स्थापत्य हुआ था इनका शासन का, उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे, जिसमें महत्वपूर्ण रूप से बक्सर की संधि और प्लासी, प्लासी की संधि और माफ कीजिएगा, प्लासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध, ये जो दो युद्ध हैं इनके बारे में हम लोग पढ़ रहे होंगे। और फिर धीरे धीरे करके हमको सिचुएशन समझ में आ जाएंगी। इस दौरान हम लोग कुछ जो है जो सहायक संधि इत्यादि या डलहौजी की जो राज्य हड़प की जो नीति इत्यादि हैं, इन सबको हम लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हुए अठारह सौ अट्ठावन की क्रांति के कारणों तक पहुंचेंगे और उस समय जो क्षेत्रीय विद्रोह वगैरह छोटे छोटे हुए थे उनको समझने का प्रयास करेंगे। तो एक लाइन आपको समझ में आ जा रही है कि अब हम आगे किस दिशा में बढ़ने वाले हैं। आगे बढ़ने वाले हैं हम इस दिशा में कि हम anglo maratha war के बाद थोड़ा बंगाल की तरफ जो प्लासी और बक्सर के महत्वपूर्ण युद्ध हुए हैं, फिर कुछ महत्वपूर्ण संधियां हुई हैं, उन सबको कवर करते हुए कुछ क्षेत्रीय विद्रोह हुए हैं और इन सब का जमावड़ा इस प्रकार से इकट्ठा होता है कि अठारह सौ सत्तावन की परिणति तैयार होती है, प्लेटफॉर्म उसका जो है वो तैयार होता है और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो जाती है। तो उसको हम लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले जो छोटे मोटे विद्रोह हैं उनको पढ़ेंगे, उनसे पहले बंगाल की स्थिति पढ़ेंगे और उनसे पहले हम मराठों की स्थिति आज पढ़ने जा रहे हैं। हालांकि हमें पहले बंगालों बंगाल की स्थिति पढ़ लेनी चाहिए अगर क्रम से देखें तो, लेकिन क्योंकि अभी पिछले सेशन में ही हमने मराठा आपको बताया है तो अभी वो आपके दिमाग में ताज़ा तरीन बना होगा, तो इसलिए हम इसको मराठों से शुरू करके फिर बंगाल की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, तो इसमें कोई खास क्रम में अंतर नहीं आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। साथ ही क्योंकि अब हम फिफ्थ चैप्टर पर पहुंच गए हैं, तो जो पिछला चैप्टर था, जो चौथा अध्याय था, अब ये इसमें हम आंग्ल मराठा युद्ध खत्म करने के पश्चात आप लोगों को जो पिछले सेशन में जो प्रश्न मैंने पूछा था उसको सॉल्व करके दिखाऊंगा। बहुत सारे स्टूडेंट तब से नहीं जुड़े थे हमारे पास, तो आज उस प्रश्न को मैं दोहरा देता हूं यहां पर आपके समक्ष। आप में से कई सारे लोगों ने उत्तर लिख करके भेजा है, उस उत्तर को साथ ही साथ एक सही उत्तर लिखने के तरीके को हम आपको अगले सेशन में डिस्कशन करके देंगे। प्रथम, द्वितीय और तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं आज। ये मैप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये बेसिन है, ये सालसेट है, इनके नाम आज आपके पास में ज्यादा आने वाले हैं, इसलिए बेसिन और सालसेट का नाम थोड़ा सा याद रखेंगे आप। सूरत का नाम आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट रूप है यहाँ पर, सूरत का नाम भी आपको थोड़ा ज्यादा याद रखना है। इन सब के नाम जो है आपके पास में आ जाने वाले हैं। ये था वो प्रश्न जो पहले हमने पूछा था जब पिछला अध्याय खत्म किया था। इसके ऊपर कल हम लोग एनालिटिकल जो चीजें हैं वो हम लोग साझा करेंगे आपके समक्ष और बताने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और समझने और बताने का प्रयास कीजिएगा कि आप कैसे लिख सकते हैं। ठीक है, बढ़िया से लिख करके इसका पीडीएफ तैयार कीजिएगा। पीडीएफ सीधे पेज में बना करके इसका फोटो खींच करके पीडीएफ तैयार करके ही भेजिएगा। पीडीएफ के अलावा कोई और फॉर्मेट मत भेजिएगा। आप हमें ये उत्तर लेखन करके भेज सकते हैं हमारे पास में, ठीक है, और हम इसको रिसीव कर पाएंगे आपसे। यहाँ कहाँ भेजना है मैं आपको वो भी बता दे रहा हूँ। आप हमें टेलीग्राम में भेज सकते हैं, Virad Dubey D U B E Y zero one, ये हमारा टेलीग्राम है, Virad Dubey zero one without any space. या फिर आप हमें ईमेल कर सकते हैं Virad V I R A D dot Dubey D U B E Y at the rate study I Q dot com, study I Q dot com, यहां पर आप हमें ईमेल कर सकते हैं। इन दो जगहों पर भेज सकते हैं आप हमें ये पीडीएफ आंसर लेखन करके। फिर बाकी हम कल इस पर चर्चा करेंगे। चलिए करते हैं शुरुआत आज की। और जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि हमने पहले मराठाओं के उत्कर्ष के बारे में और उसमें पेशवा के जो उत्कर्ष है उनके बारे में पढ़ा था। इसमें हमने बालाजी विश्वनाथ से शुरू किया था। बालाजी विश्वनाथ के बाद बाजीराव प्रथम आए, फिर बालाजी बाजीराव आए, फिर माधवराव प्रथम आए, नारायण राव आए, विश्वास राव आए, रघुनाथ राव आए और फिर माधवराव द्वितीय तक का जो पूरा का कार्यकाल है वो हमने आपको यहाँ पर पिछले कुछ सेशंस जो हुए थे उसमें बताया था। फिर लास्ट में मैंने आपको बताया था कि बाजीराव द्वितीय जो हैं वो बिठूर भेज दिए जाते हैं और फिर नाना साहब भी वहाँ पे बिठूर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उनका काफ़ी खास योगदान रहता है। बहरहाल मैंने पिछले सेशन में आप लोगों से सूरत संधि के ऊपर भी चर्चा करी थी जो रघुनाथ राव और अंग्रेजों के बीच हुई थी, तो आप लोग एक बार उसको रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम यहां से बढ़ते हैं आगे और हम आंग्ल मराठा युद्ध की तरफ आ जाते हैं। किसकी तरफ? आंग्ल मराठा युद्ध। और जब हम आंग्ल मराठा युद्धों की बात करते हैं तो सबसे पहले हम प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध की बात करेंगे, फर्स्ट anglo maratha war, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। और ये जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध है ये आपको सत्रह सौ पिछहत्तर से लेकर के बयासी के बीच में देखने को मिलता है। सत्रह सौ पिछहत्तर से सत्रह सौ बयासी के तौर पर देखने को मिलता है। अठारहवीं शताब्दी के जो अंतिम 25 वर्ष हैं और 19वीं शताब्दी का तो प्रथम 20 वर्ष हैं, तो लगभग इन 40-45 सालों में तीन आंग्ल मराठे युद्ध हुए। अब आंग्ल मराठे युद्ध में ऐसा भी नहीं है कि एकदम से इधर से अंग्रेजी सेना तैयार होकर के आए, उधर से मराठों की अंग्रेजी सेना, मराठों की सेना तैयार होकर के आई, दोनों ने युद्ध लड़ा एक बार, फिर वो संधि हुई और फिर दोबारा युद्ध लड़ा और फिर दोबारा, ऐसे करके नहीं है। कई सारे छोटे छोटे युद्धों का एक युग्म आपको देखने को मिलेगा प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध की अगर हम बात करते हैं तो। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि जो सूरत की संधि हुई थी वो सूरत की संधि अंग्रेजों और रघुनाथ राव के बीच में जो हुई, इसके बारे में कलकत्ता प्रेसिडेंसी को अभी कुछ खास मालूम नहीं था या कुछ मालूम नहीं था। लेकिन सूरत की संधि को कंपनी के जो डायरेक्टर्स थे उन्होंने मान्यता दे दी थी। और जब उन्होंने मान्यता दी तो उसके बाद अगर हम देखें तो कुछ ऐसी चीजें भी आ, मतलब आ, समक्ष आनी शुरू हो गई, जिसमें एक ऐसी योजना बनी कि 1775 में कर्नल कीटिंग नाम के एक अंग्रेजी सेनापति के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना जो है वो सूरत पहुंच गई।
और इतना ही नहीं, 1775 में कर्नल रीड, कर्नल कीटिंग और मराठों के बीच में आरस का एक युद्ध भी हुआ और उस आरस के युद्ध में एक अनिर्णायक युद्ध था, कोई निर्णय उसमें नहीं निकला, मराठों की जो है उसमें हार हुई, लेकिन फिर भी जो पूना है वो मराठों के अधिकार में रह गया। तो इस दौरान हमको ये देखना है कि आंग्ल मराठा युद्ध जो हुए उससे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि इनके प्रमुख कारणों में क्या कारण हो सकते हैं। सबसे पहला प्रमुख कारण जो है वो है मराठों का मराठों का जो आपसी इनका जो जो झगड़े हुआ करते थे वो आपसी झगड़े, आपसी या मराठों के आपसी झगड़े, मराठों के आपसी झगड़े, ठीक है। तो ये जो आपसी झगड़े हैं, ये झगड़े जो है कहीं ना कहीं प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का कारण बनते हैं। और इसी आपसी झगड़े के कारण ही आप लोगों को मालूम है कि जो बाजीराव जो राघोबा हैं वो अंग्रेजों से जाके मिल गए थे, रघुनाथ राव जो है वो अंग्रेजों से जाके मिल गए थे और अंग्रेजों ने बोला था कि ठीक है हम तुमको सैन्य सहायता प्रदान करेंगे, सैनिक प्रदान करेंगे और आप जो है आपको हम पेशवा बनाने का प्रयास करेंगे इत्यादि इत्यादि। तो ये झगड़े ही थे ना एक तरीके से, आपसी झगड़े। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो ब्रिटिश महत्वाकांक्षा जो है, अंग्रेजों की महत्वाकांक्षा, अंग्रेजों की महत्वाकांक्षा, अब ये महत्वाकांक्षा किस तरीके की है, ये किसी भी तरीके से चाहते हैं कि दक्षिण पर इनका जो है अधिकार रहे और उसमें सबसे बड़ा जो रोड़ा इस समय आ रहा है वो सबसे बड़े रोड़े के रूप में कोई और नहीं है, ये मराठे ही हैं, सबसे बड़े रोड़े के तौर पर यही देखने को मिल रहे हैं। तो भले ही ये संधि हुई, सूरत की जो संधि अगर हम उसकी बात करें तो सूरत की संधि के बारे में, सूरत की संधि के बारे में अगर हम देखा जाए तो जो उसकी शर्तें थीं जो आपको 1775 में देखने को मिलती है, 1775 में हुई थी ना, 1775 में, इसको एक्सेप्ट किया है या इसको मान्यता दे दी है, इसको मान्यता दी गई, किसके द्वारा मान्यता दी गई, जो ब्रिटिश कंपनी है, ब्रिटिश जो कंपनी है उसके डायरेक्टरों के द्वारा, डायरेक्टर्स, ठीक है। तो इनके डायरेक्टरों द्वारा इसको क्या दे दी गई, मान्यता दे दी गई। और इधर अंग्रेजों ने अपनी स्थिति को और मजबूत करने के लिए अगर हम देखें तो मई 1775 में ही, मई 1775 में अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने सेना भेजी, ठीक है, अंग्रेजों ने ये सेना भेजी। सेना कहां भेजी? सूरत के आसपास भेजी, यानी सूरत के तरफ जो है ये सेना बढ़ा दी गई। अंग्रेजी सेना सूरत की तरफ बढ़ गई और इसका नेतृत्व किसने किया? कर्नल कीटिंग ने। इसका जो नेतृत्व है कर्नल कर्नल कीटिंग ने किया। कीटिंग ये नेतृत्व कर रहा है, ये नेतृत्व कर रहा है। सेना जो है वो सूरत की तरफ बढ़ रही है और सूरत की तरफ बढ़ते हुए इस अंग्रेजी सेना और मराठा सेना के बीच में आरस के मैदान में एक युद्ध हुआ। आरस के मैदान में युद्ध हुआ और जो ये युद्ध हुआ, इस युद्ध में मराठे जो है वो क्या हुए? मराठे पराजित हुए। अब जब ये मराठे पराजित हुए तो ब्रिटिशर्स को कुछ भाग जो है वो मिला, मराठों की इसमें हार हुई। कुछ खास मतलब हार किस प्रकार की हुई, अगर हम इस हार को ये देखें तो ऐसी कोई महत्वपूर्ण हार भी नहीं है। आप चाहें तो इसकी जगह पर यह पॉइंट भी लिख सकते हैं कि इसका कोई खास निर्णय नहीं हुआ, मतलब मराठे कमजोर दिखे वहां पर, मराठे कमजोर दिखे, संधि हुई, लेकिन निर्णय जो है वो कैसा रहा, निर्णय जो युद्ध का रहा वो कुछ नहीं निकला। लेकिन जो आपस में संधि हुई इसके बाद, उस संधि में अगर हम देखें तो अंग्रेज जो हैं उनको कुछ इलाके मराठा साम्राज्य के प्राप्त हुए हैं, लेकिन पूना जो है वो मराठों के पास रह गया। पूना का जो अधिकार है वो मराठों से नहीं छीना गया। तो इस हिसाब से, इस दृष्टिकोण से देखें तो मराठों की कोई हार नहीं हुई है, लेकिन वास्तविक रूप में देखें तो उनको क्षति, नुकसान जो है वो पहुंचा और उस नुकसान में एक तरीके से मराठों के पास में एक उनका जो अपना किला था वो रह गया। लेकिन अभी मामला शांत नहीं हुआ। मैंने आपको कहा कि जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध है इसमें कई सारी छिटपुट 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 घटनाएं आपको देखने को मिलेंगी जो अंततः युद्ध के रूप में परिणत हो जाएंगी। इन सब के पश्चात एक बात और है यहां पर, 1776 में, 1776 में एक संधि हुई है जिसे कहा गया पुरंदर की संधि। पुरंदर की संधि। आगे चल करके एक पुरंदर की संधि हुई।
पुरंदर की जो संधि हुई, ऐसा है कि इस जो ये सूरत की जो संधि थी, इस सूरत की संधि के बारे में कलकत्ता प्रेसिडेंसी को बहुत बाद में पता चला, क्योंकि ये बॉम्बे प्रेसिडेंसी के द्वारा ये संधि कर ली गई थी। तो कलकत्ता प्रेसिडेंसी को जब इस संधि के बारे में, सूरत की संधि के बारे में और इस युद्ध के बारे में पता चला, तो ये उस समय पता चला जिस समय ये युद्ध में हैं, मतलब लड़ाई चल रही है। उस समय उस सूरत संधि के बारे में कलकत्ता को जब पता चला तो कलकत्ता ने सूरत संधि को अनएक्सेप्ट कर लिया और उसकी जगह पर आपको यहां पर पुरंदर की संधि जो है वो देखने को मिल रही है। तो जब हम पुरंदर की संधि के बारे में जानेंगे तो हमको ये पता चलेगा, पुरंदर की संधि के बारे में जब हम जानेंगे तो हमको ये पता चलेगा ये संधि इसलिए आई क्योंकि बंबई से सूरत की संधि की खबर जब कलकत्ता परिषद को लगी तो कलकत्ता परिषद ने सूरत की संधि को अमान्य कर दिया, अमान्य घोषित कर दिया। और तभी कलकत्ता परिषद ने जब अमान्य घोषित कर दिया, यानी कि कलकत्ता की जो काउंसिल थी गवर्नर जनरल की, जब उसने अमान्य घोषित कर दिया तो वहां से कर्नल ऑप्टन को भेजा गया पूना। और कर्नल ऑप्टन जब पूना आया तो उसने पूना दरबार के प्रतिनिधि के साथ एक संधि करी। तो ये पुरंदर की संधि जो है ये कर्नल ऑप्टन, कर्नल ऑप्टन और जो पूना दरबार के प्रतिनिधि हैं, पूना दरबार के प्रतिनिधि, और उस समय जब आप बात कर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए ये समय जो है पुरंदर की संधि का जो है वो 1776 का आपको देखने को मिल रहा है। तो उस समय पूना दरबार में इंटरफियर सबसे ज्यादा जिस व्यक्ति का है वो व्यक्ति कोई और नहीं, नाना फडणवीस है। तो प्रतिनिधि के तौर पर कौन है? प्रतिनिधि के तौर पर अगर हम देखें तो यहां पर हमको नाना फडणवीस देखने को मिलेंगे। प्रतिनिधि कौन है? प्रतिनिधि है फडणवीस। तो एक तरीके से जो ये संधि है वो आंग्ल मराठा के बीच में होने वाली संधि है, जिसमें कर्नल ऑप्टन और नाना फडणवीस ने संधि करी है। कर्नल ऑप्टन और नाना फडणवीस ने क्या करी है इसमें? संधि करी है। इसी को 1 मार्च के आसपास ये संधि हुई। अब इस संधि में क्या-क्या कहा गया उसको समझते हैं। संधि की जो शर्तें थीं वो क्या-क्या थी। अगर उन संधि की शर्तों को समझने का प्रयास करें तो सबसे पहली जो शर्त है, सबसे पहली शर्त यह है कि अंग्रेजों और मराठों को आपस में जो भी स्थान है जहां जहां उनके अपने अपने वर्चस्व हैं उन सब जगहों पर शांति बनाए रखनी चाहिए। तो क्या हुआ, अंग्रेजों और मराठों को और मराठों को अपने अपने स्थान पर अपने अपने स्थान पर शांति बनाए रखनी चाहिए, शांति बनाए रखनी चाहिए। और शांति कब बनेगी? जब दोनों आपस में युद्ध न करें। इसका मतलब ये हुआ कि आपस में हमें लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। लेकिन जो सूरत की संधि हुई थी वो रघुनाथ राव की वजह से हुई थी, आपको मालूम होना चाहिए, राघोबा जिनको कहते हैं, और वो पेशवा बनना चाहते थे, अंग्रेजों ने उनका साथ दिया था। ये संधि यहां पर पेशवा के प्रतिनिधि से हो रही है, नाना फडणवीस से हो रही है। नाना फडणवीस रघुनाथ राव को बनने नहीं देना चाहते थे पेशवा। तो अब रघुनाथ राव का क्या होगा? कंपनी रघुनाथ राव का साथ दे रही थी। तो इस संधि में मराठों ने, यानी कि इन्होंने ये बात रखी अंग्रेजों के सामने कि आप जो है वो रघुनाथ राव जो है उनका साथ नहीं देंगे, कंपनी जो है वो रघुनाथ राव का पक्ष नहीं लेगी, कंपनी रघुनाथ राव का पक्ष नहीं लेगी, पक्ष नहीं लेगी। ये बात मराठों की तरफ से कंपनी को कहा गया। लेकिन क्योंकि सालसेट देने का वादा किया था, सालसेट बसीन ये सब देने का वादा किया था राघोबा ने, तो ये हुआ कि सालसेट जो है वो कंपनी के पास रहेगा। सालसेट, और सालसेट अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको मैप में दिखाया था, सालसेट जो है वो कंपनी के पास रहेगा, ठीक है। ये बात हमको यहां पर ध्यान रखनी है। और वैसे उन्होंने रघुनाथ राव का साथ इसीलिए दिया था कि भाई हम थोड़ी सेना का साथ दे देंगे और बाकी हमको उधर से क्या मिल जाएगा, उधर से हमको सालसेट और बसीन वाला जो इलाका है वो मिल ही रहा था। इधर यह भी तय हुआ कि अंग्रेजों का युद्ध के खर्चे हेतु 12 लाख रुपए देगी पूना सरकार। वही पूना सरकार, पूना सरकार से कहा गया, पूना सरकार से कहा, क्या कहा गया कि युद्ध के खर्चे के हेतु, युद्ध के खर्चे हेतु, जो युद्ध हुआ है उसमें जो खर्चा हुआ है उस खर्चे हेतु 12 लाख रुपए, 12 लाख रुपए दिए जाएं, दिए जाएंगे।
तो ये जो 12 लाख रुपए दिए जाएंगे ये कौन देगा? ये पूना दरबार देगी। और इतना ही नहीं, पूना दरबार से यह भी कहा गया कि रघुनाथ राव को भी आप पच्चीस हजार रुपए प्रतिमाह पेंशन देंगे। चौथा पॉइंट भी ये पूना दरबार के लिए ही है कि ये पच्चीस हजार रुपए, पच्चीस हजार रुपए प्रतिमाह किसको देंगे? राघोबा को देंगे। राघोबा को पेंशन के तौर पर, जैसे पेंशन दी जाती है वैसे देंगे आप। और इसके बदले में राघोबा जो है वो गुजरात चले जाएंगे। राघोबा कहाँ जाएंगे? राघोबा गुजरात जाएंगे, गुजरात चले जाएंगे। अब जब राघोबा गुजरात चले जाएंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि यहां पर ये अपनी दावेदारी तो नहीं करेंगे अब। किस चीज के लिए? पेशवाई के लिए, जो कि पहले कर रहे थे, जिसकी वजह से सूरत की संधि हुई थी। याद रखिएगा सारी चीजें। ये चार पॉइंट आपको ध्यान आ गया होगा। अब ये जो संधि हुई पुरंदर की, ये पुरंदर की संधि जो है कुछ ही समय चली, ज्यादा दिन तक नहीं चली, ज्यादा दिन तक ये पुरंदर की संधि नहीं चली। तो जो ये पूना की, ये जो बॉम्बे सरकार है, इसने पुरंदर की संधि को आगे चल करके थोड़े समय बाद जो है बंबई सरकार ने इसे क्या कर दिया, बंबई सरकार ने अस्वीकार कर दिया। बंबई सरकार ने थोड़े समय बाद इसे क्या कर दिया, अस्वीकार कर दिया, एक्सेप्ट नहीं किया, उसे ठीक नहीं लगा ये। और साथ ही साथ एक बात और भी हुई कि ये जो संधि है आपने देखा कि कलकत्ता परिषद की तरफ से हुई थी। इसी बीच एक और घटना घटित हुई 1777 में नाना फडणवीस ने एक घटना को अंजाम दिया, और वो ये था कि वो ये जानते थे कि कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स जो है, इस संधि से आपको क्या देखने को मिल रहा है, ब्रिटिशर्स को तो कोई खास नुकसान नहीं है ना, युद्ध नहीं लड़ेंगे अगर मराठे तो कहीं ना कहीं अंग्रेजों को और सोचने समझने का समय मिलेगा। रघुनाथ रात, रघुनाथ राव का पक्ष नहीं, नहीं भी ले रहे हैं तो क्या नुकसान है, एक तो सैन्य सहायता नहीं देनी पड़ेगी, दूसरा सालसेट जो उनको मिला था वो तो मिला ही रहेगा, तो नुकसान है नहीं कुछ, युद्ध का खर्चा मिल ही रहा है। तो एक तरीके से देखा जाए तो उस तरीके से कोई खास नुकसान नहीं था उनको। तो फडणवीस ये समझते थे कि कहीं ना कहीं इस तरीके की संधि में ब्रिटिशर्स मजबूत हो जाएंगे और ये चालाक हैं, ये संधि पर बने तो रहेंगे नहीं, कल को कोई दूसरी संधि लगा दें या कुछ और कर दें। तो अपने आप को सुरक्षित करना चाहते थे सैन्य रूप से, आर्थिक रूप से। तो अंग्रेजों के जो यहां पर विरोधी थे फ्रांसीसी, तो नाना फडणवीस ने क्या किया, फ्रांसीसियों को, फ्रांसीसियों को जो वेस्टर्न घाट है, पश्चिमी जो तट है, उस पश्चिमी तट पर वहां पर पत्तन बनाने की वहां पर छूट दे दी। पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट दिया, पश्चिमी जो तट है वो फ्रांसीसियों को पत्तन हेतु दे दिया, पत्तन हेतु, पोर्ट हेतु दे दिया। और एक तरीके से ये करके फडणवीस ने कलकत्ता परिषद का कहीं ना कहीं क्या कर दिया, उल्लंघन कर दिया कि आप संधि जो है वो बॉम्बे से, ब्रिटिशर्स की हर संधि में ये चीज ऑटोमेटिकली लागू रहती थी कि अगर आप हमसे संधि कर रहे हैं तो हमारे विरोधियों से किसी भी तरीके से हाथ नहीं मिलाएंगे, और वो इस चीज को बड़ी प्रमुखता से रखते थे। और इधर इन्होंने विरोधियों से हाथ मिला लिया, तो जब इन्होंने फ्रांसीसियों से हाथ मिला लिया तो इसका मतलब कहीं ना कहीं अंग्रेजों से उन्होंने दुश्मनी मोल ले ली। और इसी बात से खिसिया करके जो पश्चिमी घाट है वो क्योंकि हाथ से जाता हुआ जब अंग्रेजों को दिखा तो 9 जनवरी सत्रह सौ उन्यासी में पश्चिमी घाट में एक जगह थी लालगांव, उस लालगांव के युद्ध में जो है ब्रिटिशर्स और अंग्रेजों की जो ब्रिटिशर्स और जो मराठों की जो सेना थी वो आमने सामने हुई। तो इस सब घटना के बाद जो है अगला एक युद्ध होता है जिसमें हम आपको बता रहे हैं कि 1779 में 1779 में अंग्रेज और मराठा सेना जो है, अंग्रेज और अंग्रेज और मराठा सेना मराठा सेना ये आमने सामने हुई। ये जो है दोनों सेनाएं क्या हुई, आमने सामने। अब ये जब दोनों सेनाएं आपस में लड़ी तो ये कहां लड़ी, ये लड़ी लालगांव के मैदान में। लालगांव का युद्ध कहलाता है ये, लालगांव युद्ध, ठीक है। तो ये लालगांव का युद्ध हुआ और इस लालगांव के युद्ध में अंग्रेज जो है वो हारे। ये चीज आपको ध्यान रखनी है इसमें, अंग्रेज जो है वो पराजित हुए, यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो मराठे जो है यहां पर क्या हो गए, जीत गए, अंग्रेज पराजित हुए 1779 में। और तब संधि करने का मौका मराठों के पास आया कि वो अब अंग्रेजों से संधि करें। और अंग्रेजों से जो इस इस दौरान जो संधि हुई वो बड़ी अपमानजनक संधि हुई। संधि में कहा गया कि समस्त विजित प्रदेश, समस्त विजित प्रदेश 1773 के बाद, 1773 के बाद के समस्त विजित प्रदेश वापस होंगे, वापस किए जाएंगे। ठीक है, तो वापस किए जाएं, ये बात लिख दी गई। तो अंग्रेजों को वो सारे प्रदेश जो 1773 के बाद अंग्रेजों ने जीते थे, ब्रिटिशर्स ने जो जीते थे, वो सब लौटाने पड़े। इतना ही नहीं, स्पष्ट रूप से इसमें कहा गया कि अंग्रेज या कंपनी जो है, अंग्रेज या फिर कंपनी राघोबा का राघोबा का पक्ष नहीं लेगी, पक्ष नहीं लेगी, क्योंकि ये जानते थे कि अब ये फिर से जाकर के मिल सकते हैं। भाई उस समय यही तो होता था, जो हारता था वो जीतने वाले के विरोधी के साथ मिलने मिलकर के उसे दोबारा हराने का प्रयास करता था। इसीलिए तो ये आपने देखा कि नाना फडणवीस फ्रांसीसियों से जाकर के मिल गए थे, और अब अंग्रेजों का फिर से राघोबा से मिलने का प्लान हो सकता था, हो सकता है उसको सहायता देकर के फिर से वो पेशवा बनाने का प्रयास करते। तो पहले ही कह दिया गया भैया पक्ष लेना बंद। पुरंदर की संधि जो है वो क्या हो गई, समाप्त हो गई। अगर हम देखें तो यहाँ पे जो पुरंदर की संधि है, पुरंदर की संधि, और पुरंदर की कौन सी संधि, वो जो 1776 वाली है, जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताई, समाप्त हो गई। और समाप्त इसलिए भी हो गई कि दोनों पक्षों को भी एक तरीके से देखा जाए तो बहुत ज्यादा लाभ नहीं था उससे, और वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं था। इस युद्ध में जब हार हुई अंग्रेजों की, तो उस समय बंगाल से एक सेना अंग्रेजों की सहायता देने के लिए आ रही थी, बंगाल से एक सेना। इस संधि में यह भी कहा गया कि जो बंगाल से सेना आ रही है उसको कहो कि वो सहायता ना लेकर के आए, यानी कि उस सहायता को लेने से मना कर दिया गया। अंग्रेज अंग्रेजों को बंगाल से आने वाली बंगाल से आने वाली जो सैन्य सहायता थी, सैन्य सहायता, उस पर रोक लगा दी गई, रोक लगा दी। बंगाल से आने वाली सैन्य सहायता पर भी रोक हो गई। और इतना ही नहीं कि कुछ हिस्से जो थे, जैसे सिंधिया, मराठों के बहुत सारे ब्रांचेस, सिंधिया, गायकवाड़, होलकर, मराठा, पेशवा, ये सब ब्रांचेस है। तो उसी में से सिंधिया जो है उनको भड़ौच के राजस्व का कुछ हिस्सा देने का स्वीकार कर लिया गया। तो अगर आप देखेंगे तो लगातार, पांचवा पॉइंट भी लिख दे रहा हूं, सिंधिया को सिंधिया को भड़ौच के राजस्व का, भड़ौच के राजस्व का कुछ हिस्सा देना क्या कर दिया गया, स्वीकार कर दिया गया। ये सब काम अंग्रेज कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि सब में अंग्रेजों की हार है, सब में अंग्रेजों का नुकसान है। पिछली संधि को अगर आप देखेंगे तो यहां सब में अंग्रेजों का फायदा था, यहां सब में अंग्रेजों का नुकसान है। और उस समय बंगाल की प्रेसिडेंसी पे मालूम है कौन बैठा है? वॉरेन हेस्टिंग्स बैठा है। और वॉरेन हेस्टिंग्स को यह बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुआ। इस तरीके की अपमानजनक संधि ब्रिटिशर्स को कतई बर्दाश्त नहीं हुई और इसीलिए वॉरेन हेस्टिंग्स ने इसीलिए वॉरेन हेस्टिंग्स ने दो सेनाएं भेजी, सेना भेज दी। संधि गई भाड़ में, हम तो लड़ेंगे इस वाले उद्देश्य के साथ। दो टुकड़ियां भेजी, एक को लीड किया जनरल गेडार्ड ने, जनरल गेडार्ड, और दूसरे को लीड किया पोफम ने, पोफम, जनरल पोफम। इन दोनों के नेतृत्व में ये सेना जो है आगे बढ़ गई। और जब ये सेनाएं आगे बढ़ी तो गोगार्ड जो है वो उत्तर मध्य भारत का जो हिस्सा है उसको रौंदता हुआ, मराठों को अनेक जगहों पर पराजित करता हुआ फाइनली 1780 में वो 1780 में अहमदाबाद पहुंच गया और अहमदाबाद को कब्जा कर लिया, अहमदाबाद कब्जा कर लिया। ये काम तो गेडार्ड ने किया। इधर पोफम जो है वो भी आगे बढ़ता हुआ ग्वालियर के किले पर 1781 में अधिकार कर लेता है। 1781 में ग्वालियर, ग्वालियर का किला उसको जीत लेता है। ये दोनों जगहें जो हैं वो कब्जे में आ जाती हैं। इसी दौरान एक और जनरल भेजा जाता है, कैमे, जनरल कैमे, और वो जनरल कैमे 1781 में आगे बढ़ता हुआ सिंधिया को मात दे देता है। जनरल कैमे, एक और नाम यहां पर लिख लेंगे, जनरल कैमे या कैमेक कहीं कहीं लिखा रहता है। इसने सिंधिया को मात दे दिया, सिंधिया को मात दी। मतलब देखा जाए तो चौतरफे एक तरीके से आक्रमण होने लगे मराठों के ऊपर।
अब ऐसी सिचुएशन में जब ये विपरीत स्थितियां बनी तो ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो दक्षिण भारतीय शक्तियां थीं वो एक होने का प्रयास करने लगी कि भाई अगर ऐसी स्थिति आ रही है तो अब यहां पर हमें एक हो जाना चाहिए। तो अंग्रेजों को यह शंका हुई कि मराठे जो हैं वो हैदराबाद, जो जो हैदर अली है दक्षिण में मैसूर का हैदर अली, और जो दक्षिण में हैदराबाद का जो निजाम है, निजाम, इसकी सहायता ले सकता है और ये सहायता देने के लिए राजी भी हो सकते हैं। हैदर अली, निजाम और मराठे जो है एक तरीके से संयुक्त होने की कंडीशन में आ गए। साथ देने के लिए मराठों का ये निजाम और हैदर अली पहुंच पहुंचने लगे। इससे पहले कि ये एक होते और ब्रिटिशर्स जो हैं वो आगे युद्ध को बढ़ाते, अंग्रेज समझ गए कि अगर ये तीन शक्तियां एक हो गईं फिर हमारे जीते हुए प्रदेश हमारे हाथ से निकल जाएंगे। इसलिए वहां युद्ध को विराम देकर के महादजी सिंधिया ने मध्यस्थता, महादजी सिंधिया की मध्यस्थता में अंग्रेजों ने सालबाई की संधि की। सालबाई की संधि, सालबाई की संधि जो है वो महादजी सिंधिया जो थे उनकी अध्यक्षता में हुई। तो अब हम लोगों को यहां पर सालबाई की संधि के बारे में जानना है। अब सालबाई की संधि ऐसी संधि है जिसमें ब्रिटिशर्स जो है उनको कुछ समय मिल जाएगा आसानी से यहां की चीजों के लिए रणनीति तैयार करने का, युद्ध तैयार करने का, सैनिक तैयार करने का, और इसमें जो है कुछ नुकसान होने वाला है अब मराठों का। तो क्या है जरा सालबाई की संधि। सालबाई की संधि हुई 1782 में। कब हुई? 1782 में। और इसमें जो संधि की जो शर्तें रखी गई उस शर्त में अगर हम देखें तो पहली शर्त यह थी कि अंग्रेज जो हैं उनको सालसेट, सालसेट या पूरा लाभ भी बना सकते हैं आप, और एलिफेंटा, एलिफेंटा ये अंग्रेजों को मिलेंगे, ये ब्रिटिशर्स के पास होंगी ये जगहें। सालसेट और एलिफेंटा ये जगहें जो हैं ब्रिटिशर्स के पास होंगी। दूसरा दूसरा अगर हम देखें तो जो यमुना नदी के जो दक्षिण का हिस्सा है, यमुना नदी के पश्चिम का जो हिस्सा है, वो सारी जो भूमि है वो सिंधिया को प्राप्त हो जाएगी। वो किसको प्राप्त हो जाएगी? वो सारी भूमि जो है वो सिंधिया को प्राप्त होगी। यमुना के, यमुना नदी के पश्चिम की भूमि सिंधिया को प्राप्त होगी। सिंधिया वही महादजी सिंधिया, सिंधिया को प्राप्त होगी। ये संधि दूसरा पॉइंट है संधि का। तीसरा पॉइंट ये है कि बंबई और दक्षिण में एक दूसरे के जो भी जीते गए क्षेत्र हैं वो वापस किए जाएंगे। बंबई में और दक्षिण में, दक्षिण में जीते हुए क्षेत्र, जीते हुए क्षेत्र एक दूसरे को वापस किए जाएंगे, एक दूसरे को क्या करेंगे, वापस किया जाएगा। तो एक पॉइंट आपको ये मिला, दोनों लोग वापस करेंगे, मराठे अंग्रेजों के जीते हुए क्षेत्र और अंग्रेज मराठों के जीते हुए क्षेत्र जो है वो वापस कर देंगे। हैदर अली से यह कहा गया कि आप आरकाट के नवाब से जो आपने जो किला, उस समय उसने आरकाट के नवाब से किला जीत लिया था, आरकाट का, आरकाट जीत लिया था। तो उधर इस संधि में अगर हम देखें तो चौथा पॉइंट आप ऐड कर सकते हो कि हैदर अली से कहा गया, हैदर अली से आरकाट या अर्काट की जीती हुई भूमि, जीती हुई जो भूमि है वो वापस की जाएगी, छोड़ देगा वो। तो इन सब को अगर हम एक पैमाने पे तौल करके देखें तो किसको क्या मिला सालबाई की संधि में? यह भी हुआ कि भाई हम एक दूसरे का आ, मतलब कह सकते हैं कि जो रघुनाथ राव का पक्ष है वो छोड़ने के लिए पहले ही कह दिया गया था। पेशवा से कहा गया था कि रघुनाथ राव को पेंशन पे नियुक्त रखेंगे, आपस में एक दूसरे के के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, जीते हुए क्षेत्र इसीलिए वापस करने के लिए कहे गए। तो अंततः हम ब्रिटिश दृष्टिकोण से देखें तो ब्रिटिशर्स को इस संधि में कुछ मिला क्या? मिला क्या मिला? सालसेट और एलिफेंटा। लेकिन सालसेट तो उनके पास पहले से ही था। दूसरा क्या मिला, दूसरा क्या लाभ हुआ? विशेष कोई लाभ आप देख रहे हैं यहां पर नहीं हो रहा है संधि में, क्षेत्रीय रूप से आपको ये मिल रहा है और कोई आर्थिक लाभ भी नहीं हो रहा है, बल्कि आर्थिक तो नुकसान हुआ था क्योंकि इससे पहले जो आपने लड़ाई लड़ी थी उसमें आप हारे थे, और अभी जो दोबारा लड़ाई लड़ी उसमें भले ही पेशवा थोड़ा सा हारता हुआ दिखाई दिया, लेकिन आपको मालूम था कि हैदर अली की सहायता अगर मिल जाएगी तो हार ही होगी, तो युद्ध का हर्जाना भरने जैसी कोई स्थिति नहीं आई, तो आर्थिक रूप से भी नुकसान हुआ, विशेष क्षेत्र कुछ मिले नहीं। लेकिन फिर भी ब्रिटिशर्स को जो यहां पर मिला वो ये मिला आग, अगला 20 साल, आगे 20 साल, आगे 20 वर्ष जो थे ये बड़े इंपॉर्टेंट थे। ये ये अगले 20 वर्ष जो हैं, अब यहां पे शांति कायम करने की बात कर दी गई इस संधि के माध्यम से, तो अगले जो 20 साल हैं वो अंग्रेजों के लिए लाभकारी रहे, अंग्रेजों के हित में रहे। किस तरीके से हित में रहे कि दक्षिण भारत की जो बड़ी शक्तियां थीं, अब उनसे लड़ने में जो उसका समय व्यर्थ जाता था, उस समय का वो सदुपयोग करके आर्थिक रूप से स्ट्रांग होगा, सैन्य रूप से स्ट्रांग होगा, और उस समय का इंतजार मिलेगा, समय का इंतजार करेगा जिसमें जब कभी ऐसी कोई सिचुएशन बनेगी कि हम आपस में अब संधि करके या फिर युद्ध करके हम मराठों के ऊपर विजय प्राप्त कर सकते हैं, तो उस अवसर का इंतजार करेंगे। ये चीज मराठों को भी करनी चाहिए थी। तो इस 20 वर्षों के दौरान जहां अंग्रेज अपने आप को मजबूत करने में लगे रहे, वहीं इन 20 वर्षों के दौरान मराठे आपसी झगड़ों में फिर से उलझ गए। जो शाह आलम था उसने मराठाओं को या मराठा के जो पेशवा थे उनको वकील मुतलक के पद पर नियुक्त किया, तो थोड़े संबंध बनने वहां पर देखने को मिलते हैं। लेकिन इस 20 वर्षों में ब्रिटिशर्स ने जो लाभ कमाया है अपने आप को स्ट्रांग करने में, वही लाभ मराठा या दूसरी अन्य जो दक्षिण भारतीय शक्तियां थीं वो एक होने में नहीं जुटा पाई या फिर अपने आप को भी स्ट्रांग नहीं कर पाई। और इसका परिणाम ये हुआ कि आगे जो है आप देखेंगे कि अंग्रेज इनके ऊपर युद्ध आरोपित करेंगे। तो जब अंग्रेज ये युद्ध आरोपित करेंगे तो इसको बोला जाएगा द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध। क्या बोला जाएगा? द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध। और ये जो द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध है ये 1803 से 1805 तक चलेगा। अब आप देखिए इससे पहले 20 साल पहले क्या हुआ था, आपने देखा था कि सलबाई की संधि हुई 1882 में, तो 82 और 20 उन्नीस, अठारह सौ दो, अठारह सौ दो तीन के बाद से फिर से स्थितियां बिगड़ गई। और आपने देखा कि इस दौरान जो प्रथम मराठा आंग्ल मराठा युद्ध था, उस प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध में कई बार छोटी मोटी ये झगड़े जो है आपको देखने को मिले। सूरत की संधि के बाद से लगातार झगड़े युद्ध जो है वो होते रहे। पुरंदर की संधि हुई, सूरत की संधि हुई, ठीक है, फिर उसमें आपस में संतुष्टि नहीं मिली तो फिर झगड़े हुए, फिर झगड़े हुए तो आपने देखा कि फिर जो है आपको यहाँ पर फाइनली जो है संधि करनी पड़ी, अंग्रेज जिसमें हारे थे, फिर वो संधि टूट गई और उसके बाद फिर सलबाई की संधि हुई। तो ये सब जो है आपका, तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कोई एक युद्ध नहीं है, कई सारे युद्धों को मिला करके आप पहली जो झड़प आप देखने को मिलती है वो मिलती है। तो वो वो खत्म तभी होती है जब आप देखते हो कि।
दोनों में आपस में शांति समझौता हो जाता है। अब द्वितीय आंग्ल मराठे युद्ध की तरफ हम बढ़ेंगे। अब द्वितीय आंग्ल मराठे युद्ध की जब तरफ जब बढ़ेंगे तो आपको कारण तो जानना ही होगा कि भाई अभी जब संधि हो गई थी तो सालबाई की संधि हो गई, फिर क्या हुआ आगे, कैसे ये संधि टूटी। उसके प्रथम कारणों में अगर हम देखें या कुछ प्रमुख कारणों में अगर हम देखें तो उसमें आप मराठों का आंतरिक संघर्ष तो निश्चित रूप से लिख लीजिए। कारणों में मराठों का मराठों का आंतरिक संघर्ष, और ये आंतरिक संघर्ष का तो इंतजार ब्रिटिशर्स कर ही रहे थे और मराठों ने ये किया। उस 20 साल में अंग्रेज स्ट्रांग हो रहे हैं और मराठे जो है आपस में झगड़ा कर रहे हैं, और इस संघर्ष के माध्यम से अंग्रेजों जो हैं, अंग्रेजों को जो आंतरिक मामले हैं, मराठों के आंतरिक मामले, मराठों के आंतरिक जो मामले हैं, उन आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप का अधिकार मिल गया, हस्तक्षेप का अवसर मिल गया एक तरीके से अवसर। और अंग्रेज ऐसे अवसरों को कभी भी नहीं छोड़ना चाहते, ये तो आपको पहले से ही सर्वविदित है। भारत में फ्रांसीसियों को रोकने का ये एकमात्र तरीका भी ब्रिटिशर्स को समझ में आने लगा था। तो भारत में अंग्रेजियों अंग्रेजों को रोकने के लिए लॉर्ड, अच्छा उस समय लॉर्ड वेलेजली जो है आ चुका है, सत्रह सौ अट्ठानबे के आसपास वो गवर्नर जनरल बन करके आया था। तो भारत में फ्रांसीसियों को रोकने के लिए वेलेजली वेलेजली ने जो प्रयास किए वो प्रयास भी इस युद्ध के कारण के तौर पर देखे जाते हैं। लॉर्ड वेलेजली द्वारा लॉर्ड वेलेजली द्वारा फ्रांसीसियों फ्रांसीसियों के प्रभाव को रोकना या रोकने के लिए जो युक्ति बनाई, उसके जो प्रयास किए, रोकने के प्रयास को रोकने का प्रयास जो किया, ये प्रयास भी इस युद्ध के कारणों में से एक गिना जा सकता है। इनफैक्ट ये पहले कारण के तौर पर जाना जाए तो कोई बड़ी बात नहीं। बहरहाल एक कारण और आपको देखने को लिखना चाहिए यहां पर, सन 1800 में नाना फडणवीस जो थे फडणवीस जो थे उनकी मृत्यु हो गई, फडणवीस की मृत्यु।
और नाना फडणवीस की मृत्यु के बाद तमाम सारे आंतरिक कलह जो है वो बढ़ गए थे। पूरा का पूरा जो पूना है वो पूना दरबार षड्यंत्रों का केंद्र बन गया था। पेशवा बाजीराव द्वितीय और सिंधिया में आपस में समझौते हुए। एक और कारण आपको यहां पर जानना है, बाजीराव द्वितीय, बाजीराव द्वितीय जो कि पेशवा थे उस समय, इनके समझौते हुए सिंधिया के साथ में, सिंधिया के मध्य, सिंधिया के मध्य समझौता हुआ। और समझौता किस प्रकार का हुआ, जिसमें यह कहा गया कि पेशवा जो है सिंधिया को होलकर के विरुद्ध, और सिंधिया ने कहा कि पेशवाओं को फडणवीस के मित्रों के विरुद्ध सहायता देनी होगी। मतलब सिंधिया जो है वो किनसे परेशान थे? होलकर से। किनसे परेशान थे? होलकर से। और पेशवा जो परेशान थे वो जो नाना फडणवीस के मित्र थे, फडणवीस जो थे उनके जो मित्र थे उनसे परेशान थे। तो इन्होंने कहा कि हम इनके खिलाफ तुम्हारी सहायता करेंगे, और इन्होंने कहा कि इनके खिलाफ हम तुम्हारी सहायता करेंगे। यही संधि दोनों की आपस में हुई और ये सब ब्रिटिशर्स देख रहे हैं। आप देखिए, इसी बीच सिंधिया और होलकर में मालवा को लेकर के संघर्ष हो गया। ये इन दोनों में मालवा को लेकर के क्या हुआ? मालवा को लेकर संघर्ष हुआ, संघर्ष हुआ, आपस में एक तरीके का छोटा सा झड़प हो गया। और सिंधिया और होलकर में मालवा को लेकर के जो संघर्ष प्रारंभ हुआ, इसी में एक घटना घटित हुई कि पेशवा ने जसवंत राव होलकर के बेट भाई जो थे उन, उनकी हत्या कर दी, जसवंत राव होलकर। यहां पर एक बात ध्यान रखनी है, ये एक खास घटना घटित हुई कि पेशवा ने क्या किया, पेशवा ने जसवंत राव होलकर, जसवंत राव होलकर के भाई, इनका नाम था बिठू जी, बिठू जी, तो ये जो बिठू जी जो थे इनका वध कर दिया, मार मार डाला इनको।
और स्वाभाविक सी बात है कि जब अपने भाई की हत्या को जसवंत राव ने देखा तो जसवंत राव होलकर जो है वो 1802 में पेशवा के खिलाफ जो है वो आक्रमण कर देता है। तो आगे चल करके 1802 में जसवंत राव जो हैं, जसवंत राव जो हैं वो पेशवा के खिलाफ युद्ध लड़ेंगे, जिसमें उनका साथ जो है, पेशवा का साथ जो है वो होलकर देगा। तो एक तरीके से पेशवा और होलकर की जो संयुक्त सेना थी उसकी लड़ाई किससे हुई? जसवंत राव होलकर से हुई। और इस लड़ाई में ये जो संयुक्त सेना है ये हार गई और जसवंत राव होलकर जो है ये जीत गया। और इस प्रकार से पूना के ऊपर होलकर का अधिकार हो गया। ठीक है, जसवंत राव का होलकर का होलकर का पूना पर क्या हो गया? पूना पर अधिकार। और जब यहां पूना पर अधिकार हो गया होलकर्स का, तो पेशवा पूना से भागे और पेशवा पूना से भागकर बेसिन चले गए। 1803 में जब यह घटना घटित हुई, 1802-3 में जब यह घटना घटित हुई, अब यहीं से देखिए युद्ध जो है सामने आएगा। 1802 में जो होलकर है वो पूना पर अपना कब्जा कर लिए हैं, तो पेशवा कहां चले गए? आपको बताया मैंने, पेशवा चले गए, ये वहां से भाग गए और बेसिन चले गए, बेसिन। और बेसिन भी मैंने आपको मैप में दिखाया था शुरुआत में। शुरुआत में आप देखोगे तो बेसिन मैंने आपको मैप में दिखाया हुआ है। ये है बेसिन, ये देखिए जरा, ये बेसिन है, ये सालसेट है, ठीक है, समझ में आ रही कि नहीं बात? और ये पूना है, तो ये पूना से भाग करके बेसिन चले गए, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और यहां पे समझते हैं कि ये कंडीशन जो है जो बनी, इसके परिणाम क्या हुए। पेशवा बाजीराव द्वितीय जब बेसिन भाग गया तो यहीं से उसने अंग्रेजों की सहायता लेनी शुरू की। 1803 में लॉर्ड वेलेजली ने ये जो है किसके पास गए? वेलेजली के पास गए। और वेलेजली की सहायता से, वेलेजली की सहायता से, या यूं कह सकते हैं कि वेलेजली ने जो होलकर ने जो पूना के ऊपर कब्जा कर रखा था वो होलकर से आधिपत्य लेकर के किसको दे दिया? वेलेजली की सहायता से पूना जो है वो क्या हुआ? पूना होलकर आधिपत्य से, होलकर आधिपत्य से मुक्त हुआ। और जब ये पूना जो है वो होलकर आधिपत्य से मुक्त हुआ तो ये पूना फिर से किसको मिल गया? पेशवा बाजीराव द्वितीय को मिल गया। अब इसमें सहायता किसने करी? लॉर्ड वेलेजली ने करी।
पेशवा को जब वापस पूना मिल गया तो स्वाभाविक सी बात है कि यहां से जो जसवंत राव होलकर है वो यहां से भाग गया। लेकिन जसवंत राव होलकर जो है उसने अभी प्रयास नहीं छोड़े, उसने तमाम सारी दूसरी जो भारतीय सेनाएं हैं उनका साथ लेना शुरू किया और उनका भारतीय सेनाओं का साथ लेकर के अंग्रेजों के विरुद्ध फिर से उसने युद्ध किया। लेकिन उसका जो ये फिर से युद्ध हुआ ये विफल प्रयास हो गया, प्रयास विफल हो गया। तो यही है आपकी जो है एक तरीके से देखा जाए ये अंग्रेजों और मराठों के बीच में जो ये युद्ध चल रहा है, इसमें एक तरीके से ब्रिटिशर्स को अब जो है यहाँ पर लाभ होते हुए दिख रहा है। तो ये जो द्वितीय युद्ध है इसमें आपको ये देखने को मिलेगा कि अभी अंग्रेज, अभी देख सकते हैं पेशवाई जो है वो किसके पास में है, मराठों के पास में है। मराठे खत्म नहीं हुए, लेकिन इतना क्लियर हो गया है कि मराठे मराठों की शक्ति जो है वो कमजोर हो चुकी है और वो कमजोरी ब्रिटिशर्स को बहुत अच्छी तरीके से अब पता चल चुकी है। और इसी कारण आगे चल करके 1802 में बेसिन की संधि हुई। इसी कारण से 1802 में क्या हुआ, 1802 में 1802 में बेसिन की संधि हुई, बेसिन की संधि हुई। अब ये बेसिन की संधि जो है ना वो फिर से मराठों को खटकेगी और ये आगे युद्ध के लिए पृष्ठभूमि तैयार करेगी। इस संधि में कहा गया कि बाजीराव सेकंड जो हैं वो अंग्रेजों के साथ में आपस में परस्पर जो है सुरक्षा के मतलब सहयोग करेंगे, एक दूसरे की सुरक्षा करेंगे, सहयोग करेंगे और एक दूसरे के मित्रों को भी सहयोग प्रदान करेंगे, सुरक्षा प्रदान करेंगे। तो बेसिकली इसमें ये वाला अगर हम पॉइंट देखें तो ना तो इसमें अंग्रेज कमजोर हो रहे हैं ना ही ब्रिटिशर्स कमजोर हो रहे हैं, क्योंकि इसमें कहा गया है कि बाजीराव सेकंड जो हैं, या पेशवा लिख देता हूं मैं यहां पर, आपको मालूम ही है कि इसमें पेशवा कौन है, बाजीराव ही है। तो पेशवा जो है, पेशवा और अंग्रेज ये परस्पर क्या करेंगे, परस्पर मतलब मित्रवत व्यवहार रखेंगे, एक दूसरे की सुरक्षा करेंगे और एक दूसरे के मित्रों की जो है वो वो भी सुरक्षा रख करी जाएगी। इतना ही नहीं, पेशवाओं की सहायता के लिए या पेशवा की सहायता के लिए अंग्रेजों ने कहा कि पेशवाओं को 6000 पैदल सैनिक पैदल सैनिक और कुछ तोपखाना भी प्रदान किया जाएगा, तोपखाना प्रदान होगा।
और ये जो तोपखाना प्रदान किया जाएगा ये किसको प्रदान किया जाएगा? ये पेशवाओं को प्रदान किया जाएगा। एक तरीके से यही सहायक सेना है। वेलेजली जब आया था तभी से वो सहायक संधि आरोपित करना शुरू कर दिया, तो मराठे शुरुआत में एक्सेप्ट नहीं किए थे। तो ये जो सहायक सेना है इसका व्यय जो है वो 26 लाख रुपए वार्षिक था, और उस 26 लाख रुपए वार्षिक के व्यय को वहम वहन करने के लिए अंग्रेजों ने वो भूमि प्राप्त करी जहां से 26 लाख रुपए वार्षिक हर्जाना उनको मिल सके। और उस भूमि में गुजरात, यहां पे लिख सकते हैं बदले में, बदले में गुजरात, नर्मदा और जो ताप्ती नदियां हैं, नर्मदा और जो ताप्ती की जो भूमि है, नर्मदा और ताप्ती के बीच जो आपस की जो भूमि है, मध्य प्रदेश का काफी बड़ा हिस्सा, मध्य प्रदेश का कुछ भाग, इसके अलावा जो तुंगभद्रा नदी है उसके आसपास के इलाके, तुंगभद्रा के आसपास के जो इलाके हैं, ये समस्त जो इलाके हैं, इन समस्त इलाकों से प्राप्त होने वाली जो 26 लाख रुपए वार्षिक की इनकम है, 26 लाख वार्षिक जो आय है वो प्राप्त करेंगे इस सैनिक रखरखाव के बदले में ब्रिटिशर्स। पेशवा ये भी वादा करेंगे, पेशवा ये भी वादा करेंगे अगली संधि के तौर पर, पेशवा जो है ये वादा करेंगे, अंग्रेजों से वादा करेंगे कि अन्य यूरोपीय या अंग्रेज विरोधी, अंग्रेज विरोधी शक्ति जो है, कोई भी दूसरी यूरोपीय शक्तियां या फिर जो भी अंग्रेजों के शत्रु होंगे वो उनका साथ नहीं देंगे, साथ नहीं देंगे। कौन नहीं देंगे? पेशवा लोग साथ नहीं देंगे, क्योंकि हम आपकी सहायता कर रहे हैं वहां पर। इतना ही नहीं, पेशवा से कहा गया कि आपके जो मतभेद हैं गायकवाड़ों के साथ, गायकवाड़ ये गुजरात के थे, और जो आपके मतभेद हैं हैदराबाद के साथ, हैदराबाद इनके साथ, इन मतभेदों को आप दूर करेंगे अंग्रेजों की मध्यस्थता से, अंग्रेजी मध्यस्थता।
से ये मतभेद दूर किए जाएंगे। और इन सब चीजों के आधार पर अगर हम देखें तो जितनी भी विदेश नीति है, किसी के साथ में भी अगर इनको पेशवाओं को संधि करनी है, सहायता करनी है, कोई भी ट्रीटी करनी है, राज्य विस्तार करना है, जो भी विदेशी कुछ भी आपकी जो नीति है वो सब अंग्रेजों को पेशवा ने सौंप दी। तो ये जो काम यहां पर हो रहा है पेशवाओं के द्वारा विदेश नीति सौंप दी गई, ये भी हम लिख लिख सकते हैं, पेशवा ने विदेश नीति विदेश नीति अंग्रेजों को सौंप दी, अंग्रेजों को सौंप दी। और ये सारा जो काम हुआ, इस सारे काम में आप देखेंगे कि ब्रिटिशर्स को बहुत ज्यादा फायदा है, मराठों को कुछ फायदा नहीं है। तो मराठों के लिए इस बार ये अपमानजनक संधि है, उसी प्रकार से जैसे पहले आपने देखा था अंग्रेजों के लिए एक अपमानजनक संधि हुई थी जिसे वॉरेन हेस्टिंग्स ने नकार दिया था। अब ये जो अपमानजनक संधि है, इस अपमानजनक संधि को आगे चल करके, इस अपमानजनक संधि को आगे चल करके होलकर्स, सिंधिया, भोसले, इन सब लोगों ने अस्वीकार कर दिया। ठीक है, समझ में आ रही कि नहीं बात? सिंधिया हैं, इधर जो भोसले वगैरह हैं नागपुर के, इन लोगों ने क्या कर दिया, अस्वीकार किया। मतलब एक्सेप्ट करने का कोई कारण भी तो नहीं था, संतुष्ट नहीं थे वो इससे। और अगर हम पेशवा की बात करें तो पेशवा जो है वो भी असंतुष्ट थे, वो भी संतुलित नहीं थे, इस सं, इस संधि से उनको संतुष्टि मिलने वाली नहीं थी। तो ऐसे में ये जो पेशवा थे, ये जो मराठे थे, ये एक बार संगठित होने फिर से शुरू हो गए। गुप्त रूप से संगठन जो है वो बनना जो है वो शुरू हो गया, क्योंकि उधर तो संधि लागू है, संधि यही लागू है कि आप कोई भी अंग्रेज विरोधी कार्यक्रम में संलिप्तता नहीं पाई जाएगी आपकी, तो गुप्त तरीके से संधियां चल रही थी। तो तो अगर आप देखेंगे तो सिंधिया और भोसले जो है, यहां पर आप पाओगे कि जो सिंधिया हैं, इसके अलावा भोसले जो हैं और जो ये पेशवा है, इस रूप में मराठा शक्ति का यूनियन फिर से हुआ, जिसमें पेशवा को यह उम्मीद थी कि इसमें गायकवाड़ और होलकर भी मिलेंगे, लेकिन गायकवाड़ और होलकर जो थे, होलकर जो थे, इन्होंने साथ नहीं दिया, साथ नहीं दिया। और देंगे भी कैसे, आपने तो पहले ही संबंध खराब रख कर रखे हैं इतने ज्यादा। इधर अंग्रेजों ने भी युद्ध की तैयारी कर दी, क्योंकि उन्हें ही मालूम था कि अपमानजनक संधि है और ये मराठे हैं, ये आसानी से नहीं मानेंगे, थोपा है हमने इनके ऊपर संधि। तो यहां से एक कहानी नहीं शुरू हुई कि फिर से आमने सामने सेना आनी शुरू हो गई। और वास्तविक रूप में अब आप देख रहे हो कि ये हैं मराठे, ये हैं मराठे, और उधर जो है ब्रिटिशर्स जो है वो सेना तैयार कर रहे हैं। तो अब मराठा और अंग्रेज जो है वो आमने सामने आएंगे, ये अब आमने सामने आएंगे, ये अपने अपमान का बदला लेने के लिए और ये जो संधि तोड़ रहे हो उसके लिए। अगस्त 1803 में आंग्ल मराठा युद्ध जो है वो आरंभ हो जाता है। और ये आंग्ल मराठा युद्ध जो चल रहा है, ये 1803 में जो शुरू हुआ है, यही है द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध। यही क्या है? द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध है। अब इस युद्ध में अंग्रेजों की नीति ये है, ये इधर की नीति है कि हम एक साथ एकजुट होकर के आक्रमण करेंगे तो हमारा पड़ला जो है वो भारी रहेगा। अंग्रेजों ने उधर दूसरा दिमाग लगा दिया। अंग्रेजों ने उत्तर और दक्षिण दोनों तरफ से मराठों के ऊपर एक साथ आक्रमण कर दिया। इससे पहले कि कहीं और से सहायता ले पाते, गुजरात, बुंदेल और उड़ीसा, ये सारे इलाके जो हैं इसमें एक साथ युद्ध की घोषणा कर दी गई। उत्तर में मराठों से युद्ध शुरू हो गया, दक्षिण में मराठों से युद्ध शुरू हो गया। दक्षिण की कमान जो है वो आर्थर वेलेजली और जो उत्तर की कमान थी वो जनरल लेक के द्वारा जो है वो चलाई जा रही थी। तो आपको यहां पर उत्तर की कमान की बात करी जाए तो जनरल लेक और दक्षिण की कमान की बात करी जाए वही लॉर्ड वेलेजली कह सकते हैं इसको आप, आर्थर वेलेजली जो है, आर्थर वेलेजली, इसने जो है वो सामना शुरू किया। ये दो कमांडर हैं नॉर्थ और साउथ के, दोनों तरफ से आक्रमण हुआ। मैंने कहा मराठे जो है इसमें हारे। और मराठे किस तरीके से हारे कि जो मध्य दक्षिण का जो इलाका है उसमें सिंधिया और भोसले जो हैं वो असई का युद्ध और अरगांव के युद्ध में पराजित हो गए। और उत्तर में जो जनरल लेक जो था उसने अलीगढ़, दिल्ली, आगरा इन सब जगहों को जीत लिया। आगे जाकर के भरतपुर के जो जाट थे उन लोगों ने भी लेक की अधीनता जो है वो स्वीकार कर ली। और फाइनली दो अलग अलग संधियां हुई। एक संधि देवगांव की संधि कहलाती है। इन सब में अंततः अंततः अगर आप देखेंगे तो एक संधि आपकी कहलाती है देवगांव की संधि, देवगांव की संधि, और एक संधि कहलाती है सूरजी अर्जन गांव की संधि, सूरजी अर्जन गांव की संधि। और ये दोनों संधियां जो हैं 1803 में होती हैं, क्योंकि मराठे इसमें हारे हैं, मराठे हारे। और मैंने आपको बताया तमाम सारी जगहें जो हैं वो कैसे कैसे पराजित हुई। तो एक तरीके से यहां मराठे हारे हैं। धीरे धीरे लॉर्ड वेलेजली के नेतृत्व में जो सेना जो है वो उत्तर दक्षिण से जीती है, जीत करके तमाम सारे राज्यों को उन्होंने कैप्चर किया है, अलीगढ़, दिल्ली, आगरा, इसके अलावा सिंधिया का इलाका, गुजरात, बुंदेल, उड़ीसा, ये सारे इलाके, भोसले के जो प्रांत हैं नागपुर वाले, वो सब सब जीत लिए। लेकिन यहां पर एक थोड़ा सा बदलाव आपको देखने को मिलेगा। सन 1805 में लॉर्ड वेलेजली को बुला लिया गया वापस, वेलेजली वापस चला गया। और चला क्यों गया? क्योंकि इसको वापस बुला लिया गया। और जब वापस चला गया तो इसी के वापस जाने से 1805 में इस युद्ध का अंत हो गया। तो सेकंड जो आप आंग्ल मराठा युद्ध देख रहे हैं, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध देख रहे हैं, ये द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध का अंत हुआ, जिसमें बुरी तरीके से मराठों की जो हार है वो आपको देखने को मिलती है। लॉर्ड वेलेजली के जाने के बाद जो प्रमुख एक और गवर्नर जनरल आए 1813 में, हेस्टिंग्स, लॉर्ड हेस्टिंग्स। क्या नाम है इनका? Lord Hastings. Lord Hastings Warren Hastings नहीं है भाई। 1813 का समय चल रहा है, आप देखिए, वो तो सत्रह में जाने कब चला गया। तो 1813 में लॉर्ड हेस्टिंग्स जब भारत आया तो इसने, इसका जो इंपॉर्टेंट जो लक्ष्य है, इसका जो सबसे मेन जो एम है वो क्या है? इसका प्रमुख एम ये है कि मराठा प्रभावों को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया जाए। दो एम है इसके और दो बड़ी शक्तियां हैं। एक तो है मराठा, इन्हें पूरी तरीके से, पूरी तरह से शक्तिहीन किया जाए, ये इसका एक लक्ष्य है। और दूसरा जो बड़ी शक्ति थी वो थे राजपूत। तो ये चाहता था कि राजपूतों पर हम संरक्षण स्थापित कर दें, संरक्षण स्थापित हो। इन दो उद्देश्यों के साथ ये आगे बढ़ा, क्योंकि पीछे भी अपमानजनक संधियां हुई थीं। इसी दौरान 5 नवंबर के आसपास 1817 में ग्वालियर की एक संधि हुई सिंधिया के साथ, महादजी सिंधिया के साथ। 1817 में सिंधिया के साथ, सिंधिया के साथ ग्वालियर की संधि हुई, ग्वालियर की संधि। और इस ग्वालियर की संधि में पिंडारियों के विरुद्ध अंग्रेजों ने इनके समर्थन का वायदा किया। इसके बदले में यह कहा कि चंबल नदी के दक्षिण पश्चिम का जो हिस्सा है, जिस पर राजपूत राज्यों के ऊपर मराठों का जो प्रभाव था, उस प्रभाव को आप हटा लीजिए। पिंडारियों को कुचलने के समर्थन में ब्रिटिशर्स का साथ लिया गया है और इसके बदले चंबल नदी के दक्षिण पश्चिम की तरफ जो राजपूताना इलाकों पर जो मराठों का कब्जा था, उस कब्जे को हटा लेने की बात करी गई है। ये बात हुई है ग्वालियर की संधि में। ये आप पॉज करके लिख लीजिएगा अलग से। पेशवा के साथ जून 1817 में पूना की संधि हुई एक बार और। पेशवा वही बाजीराव द्वितीय, ये सिंधिया के साथ हुई। जून 1817 में पेशवा के साथ संधि हुई, पेशवा के साथ जो है संधि हुई। और पेशवा के साथ जो ये संधि हुई, ये संधि कहलाई पूना की संधि। क्या कहलाई? पूना की संधि। और ये जो पूना की संधि है, इसमें कहा गया कि पेशवा जो है वो मराठा संघ की जो अध्यक्षता है उसका त्याग कर देगा। पेशवा क्या करेगा? पेशवा मराठा संघ की मराठा संघ की अध्यक्षता का त्याग करेगा, अध्यक्षता का त्याग। अब ये सब नहीं चलेगा कि तुम सभी प्रकार के मराठों के पेशवा हो, ऐसा सब कुछ नहीं, तुम पेशवा ऐसा कुछ नहीं। और इससे पहले की अगर हम बात करें तो जो नागपुर के जो भोसले थे उन्होंने सहायक संधि स्वीकार कर ली थी, इनसे पहले ही कर ली थी वो सोलह के आसपास। पेशवा, भोसले, होलकर, ये सब जो हैं अंग्रेजों की नीतियों में क्या हो गए, फंस गए। पेशवा, भोसले और जो होलकर हैं, आप देख रहे हैं ये तीनों जो हैं, और जो इधर सिंधिया हैं ये भी, ये सब जो हैं अंग्रेजों के चक्कर में फंस गए। और क्योंकि अंग्रेजों के चक्कर में फंस गए तो इन्होंने ब्रिटिश नीति का एक बार फिर से विरोध किया। ब्रिटिश नीति का नीति का इन्होंने क्या किया, विरोध किया। और फिर से जब एक बार ब्रिटिश नीति का यहां पर विरोध हुआ तो स्वाभाविक सी बात है कि अंग्रेजों के खिलाफ यहां पर युद्ध की घोषणा हो गई। और ये जो घोषणा हुई, ये जो युद्ध हुआ, ये तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध कहलाया। ये क्या कहलाया? ये तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध कहलाया। और इस तीसरे आंग्ल मराठा युद्ध में फिर से एक बार मराठों की पराजय हुई, और ये पराजय जो है ये फाइनली मतलब पराजय हुई, फाइनल पराजय हुई। कीरकी में पेशवा जो है, पेशवा जो थे ये कीरकी में पराजित हुए। कीरकी जगह है, यहां पर ये पराजित हो गए। इसी तरीके से सीतावाली में भोसले पराजित हुए। सीता वाल्दी ये जगह है, यहां पे भोसले पराजित हुए। और नागपुर के पास में या फिर थोड़ा सा आगे की अगर हम बात करें तो वहां पर महिदपुर जगह पड़ेगी, महिदपुर, महिदपुर जो है, महिदपुर, इसमें पराजित हुए होलकर। और जब ये होलकर पराजित हुए, ये सेनाएं जो है पराजित हुई तीनों, तीनों सेनाओं को हराने के पश्चात फाइनली 1818 में मंदसौर की संधि हुई। 1818 में मंदसौर की, मंदसौर की क्या हुई, संधि हुई। और इस मंदसौर की संधि में 1818 में तमाम सारे जो राज्य जो जीते हुए थे वो सब ब्रिटिशर्स के अंदर में आ गए।
और अंततः अगर हम देखें तो जॉन मैल्कम के सामने, जॉन मैल्कम के सामने पेशवा ने क्या कर दिया? पेशवा ने आत्मसमर्पण कर दिया, आत्मसमर्पण, ठीक है। और पेशवा के आत्मसमर्पण करते ही समस्त पेशवाई जो थी वो समाप्त हो गई। इनको पेंशन पे नियुक्त करके, इनको पेंशन पे नियुक्त करके बिठूर भेज दिया गया। और इस तरीके से पूरा का पूरा जो मराठा साम्राज्य था वो अंग्रेजों के हाथों में चला गया। आपसी युद्ध कितने खतरनाक हैं। मराठा और राजपूत जैसी योग्य और सर्वशक्तिशाली सेना को किस तरीके से अंग्रेजों ने अपनी नीति से पराजित किया और बार बार ये मराठे उठ करके खड़े हुए, लेकिन बार बार हारे। हार के पीछे एक ही कारण है, ये मराठे पांच भागों में बट गए थे। अगर ये एक होते तो इस मुट्ठी को खोल पाना ब्रिटिशर्स के लिए संभव नहीं था। और ये तीनों आंग्लो मराठा युद्ध हमें स्पष्ट रूप से दिखाते हैं। खैर, अब क्या कर सकते हैं, इतिहास को पलट तो नहीं सकते, लेकिन आपके सामने हम इन पेजेस को पलट करके एक प्रश्न लेकर के आ रहे हैं। सेशन की शुरुआत में भी मैंने ये क्वेश्चन आपको दिखाया था, सेशन के अंत में भी मैं ये प्रश्न आपके सामने दिखा दे रहा हूं। आप इस प्रश्न का उत्तर लिख करके 200, 250 जितने शब्दों में भी लिख सकते हैं आप लिख करके बढ़िया सा खाका बना करके पीडीएफ बना करके सीधे सीधे पेज की बना करके हमें भेजिएगा। इन प्रश्नों के ऊपर चर्चा जो है वो कल होगी। इन प्रश्नों के उत्तर की जो चर्चा है वो कल हम करेंगे। तो कल आप इस प्रश्न के उत्तर के लिए हमारे साथ जरूर जुड़िएगा। तीनों आंग्ल मराठा युद्ध जो है वो मैंने आपको यहां पर बता दिए हैं और इन प्रश्नों के उत्तर लिख करके आप हमें इस टेलीग्राम पर भेज सकते हैं पीडीएफ के फॉर्म में। अपने अन्य विचारों को हमारे साथ सोशल मीडिया पर, चाहे वो फेसबुक हो या फिर इंस्टाग्राम, आप virad dubey जीरो वन नाम से हमारे साथ जुड़ करके अपने विचारों को शेयर कर सकते हैं। जो आंसर मैंने आपसे कहा है उसका पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम पर भेजना है, तो उसके लिए आप इसे स्कैन कर लीजिए, आप आराम से टेलीग्राम में जुड़ जाएंगे। या फिर आप पीडीएफ अगर टेलीग्राम पे नहीं भेज पा रहे हैं तो आप हमें इस ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। ये थोड़ा बड़ा लिख दे रहा हूं मैं यहां पर, Virad V I R A D dot Dubey D U B E Y at the rate study I Q dot com.
StudyIQ dot com. इस ईमेल पर भी आप हमें मेल कर सकते हैं अपने आंसर्स के साथ। कल हम इसमें आंसर्स को लेकर के आपके समक्ष हाजिर होंगे। आशा करते हैं कि आपको अभी तक का बताया हुआ इतिहास पूरी तरीके से समझ में आया होगा। मराठाओं के बाद हम ये आंसर राइटिंग करने के साथ साथ हम चलेंगे पूर्व में बंगाल की तरफ, वहां पे थोड़ा सा प्लासी उलासी का युद्ध करा लिया जाए, वहां पर थोड़ा बक्सर का युद्ध करा लिया जाए। उसके बाद हम देखेंगे तमाम सारे जो क्षेत्रीय संघर्ष हैं उनके बारे में, और फिर उन क्षेत्रीय संघर्षों के बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की तरफ हम बढ़ेंगे। तो आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही। आशा करते हैं कि आपको ये लेक्चर जो है अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, आपने इसे पसंद किया होगा। मुलाकात करेंगे कल शाम साढ़े पांच बजे आपके साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।